हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Shweta. Welcome to my channel Shweta's kitchen and lifestyle. आज मैं बनाने वाली हूँ Oreo flavoured pineapple cake. मैंने अपने बेटे के बर्थडे के लिए ये केक बनाया था। पाइनएप्पल और ओरियो का मैंने कॉम्बिनेशन दिया और ये बहुत ही टेस्टी केक बना था। तो चलिए बनाते हैं। two tier cake बनाने के लिए एक केक टिन मैंने फाइव इंच का लिया है और एक केक टिन मैंने सेवन इंच का लिया है। दोनों केक टिन में मैं अच्छी तरीके से चारों तरफ अनफ्लेवर्ड ऑयल लगा दूंगी। इसके बाद मैं इसमें पार्चमेंट पेपर लगा दूंगी। अगर पार्चमेंट पेपर नहीं है तो मैदे की डस्टिंग करके इसके ऊपर एक कोट लगा देंगे। मैं यहाँ थ्री फोर्थ कप चीनी ले रही हूँ और एक कप पानी। इन दोनों को मिक्स करके अच्छी तरीके से घुलने के लिए छोड़ देना है थोड़ी देर। एक बाउल के ऊपर मैंने छन्नी रख दिया है और इसमें मैं वन एंड हाफ कप मैदा ले रही हूँ। साथ ही मैं इसमें six tablespoon milk powder ले रही हूँ। कॉर्नफ्लोर पाउडर भी मैं सिक्स टेबल स्पून ही ले रही हूँ। वन एंड हाफ टी स्पून यहाँ पे मैं बेकिंग पाउडर ले रही हूँ। इन सारी सामग्री को अच्छी तरीके से छान लूँगी। इसे एक से दो बार अच्छी तरीके से छान लेना चाहिए। अब मैं चीनी और पानी को मिक्स कर लूँगी अच्छी तरीके से। चीनी नॉर्मल ही लेंगे और इसे पानी में घुल जाने देंगे। आज मैं इस केक में केक जेल का यूज़ करने वाली हूँ। मैं इस केक के लिए one and one fourth teaspoon cake gel का यूज़ कर रही हूँ। केक जेल का बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, बस बहुत ही कम केक जेल में ये बहुत ही अच्छा केक बन जाता है। जिस तरीके से क्रीम को हम मिक्स करते हैं व्हिपिंग क्रीम को, उसी तरीके से ये मिक्स होगा और इसे मिक्स करने में पाँच से छः मिनट लग जाएंगे। आप देख सकते हैं ये कितना वाइट दिख रहा है और ये केक जेल के कारण इतना गाढ़ा हो चुका है पहले से। पाँच से छः मिनट होने के बावजूद अगर जब तक इस कंसिस्टेंसी में ना आए आपको मिक्स करते रहना है। अब मैं इसमें वनीला एसेंस ऐड कर रही हूँ। थ्री टीस्पून मैं रिफाइंड ऑयल यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। अब हमें इसे ज़्यादा नहीं मिक्स करना है, थोड़ा-थोड़ा करके इसे मिक्स करना है।
अब मैं धीरे धीरे करके सारी सूखी सामग्री को इसमें डाल दूँगी और हल्का हल्का ही मिक्स करूँगी। सूखी सामग्री डालने के बाद हमें बीटर से ज़्यादा बीट नहीं करना है। मैं इसे स्पैचुला से ही इस तरीके से कट एंड फोल्ड तरीके से मिक्स करूँगी। ये मैंने सेवन इंच के केक टिन के लिए बनाया है और ये बैटर तैयार हो चुका है। वन कप मैदा, four tablespoon milk powder, four tablespoon cornflour, one teaspoon baking powder. सारी सामग्री को मैंने एक साथ छान लिया है। मैंने यहाँ चीनी लिया है और पानी में इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। और इसे मिक्स करने के बाद इसमें वन टीस्पून केक जेल डाल दूँगी। सेम प्रोसेस से इससे भी बीट कर लेंगे और इसमें बीट करने के बाद सारी सूखी सामग्री को डालकर और उसे भी मिक्स कर लेंगे। वन टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल और वन टीस्पून वनीला एसेंस इसमें मैंने डाल दिया है। अब सारी सूखी सामग्री को मैं अच्छी तरीके से डालकर मिक्स कर लूँगी। ओटीजी को 180 डिग्री पे मैंने प्रीहीट कर लिया है। इसे मैं 5 इंच के केक टिन में डालकर और इसे 180 डिग्री पे 40 मिनट के लिए मैं बेक कर लूँगी। दोनों केक बेक हो चुका है। इसे मैं ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ दूँगी। आप देख सकते हैं कि केक जेल से बना केक कितना स्पॉन्जी दिख रहा है। ठंडा होने के बाद मैं दोनों केक को बाहर निकाल लूँगी और इसे चार चार लेयर में काट लूँगी, क्योंकि केक की हाइट हमें अच्छी रखनी है, इसीलिए मैं इसे चार लेयर में काटूँगी। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट और स्पंजी केक हमारा तैयार हुआ है। ये केक बिल्कुल बेकरी स्टाइल होगा, आप देख सकते हैं। केक जेल से बना केक बहुत ही टेस्टी बनता है। मैंने यहाँ थ्री कप व्हिपिंग क्रीम को तैयार कर लिया है। पाइनएप्पल के छोटे छोटे मैं टुकड़े इसमें यूज करने वाली हूँ, क्योंकि ये अंदर से पाइनएप्पल फ्लेवर और बाहर से ओरियो फ्लेवर रहेगा। पाइनएप्पल क्रस्ट मैं यूज करने वाली हूँ। मेरा होममेड पाइनएप्पल का क्यूब है, उसी का पानी मैं इस केक में यूज़ कर रही हूँ। पाइनएप्पल का अरोमा इसमें मैं यूज़ करूँगी, जिसके कारण इसमें कलर और टेस्ट दोनों आएगा। इसे पाइनएप्पल इम्बल्सन भी कहते हैं। केक बोर्ड पे मैंने क्रीम लगा लिया है और उस पर पहला लेयर मैंने डाल दिया है।
पाइनएप्पल के सिरप को डालने के बाद मैं इस पर पाइनएप्पल क्रश डाल रही हूँ और फिर मैं इस पर व्हिपिंग क्रीम को अच्छी तरीके से लगा दूँगी। पाइनएप्पल के टुकड़ों को डालने के बाद मैं थोड़ा सा क्रीम और इस पर ऐड करूँगी और इसके बाद इस पर सेकेंड लेयर डालूँगी और फिर पाइनएप्पल जूस, क्रश और इसके ऊपर व्हिपिंग क्रीम। सेम इसी प्रोसेस के साथ मैं नेक्स्ट लेयर भी डालूँगी। फोर्थ लेयर डालने के बाद मैं इस पर क्रम कोट करके 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में रखूँगी। क्रम कोट करने के बाद 10 से 15 मिनट फ्रिज में रखने पे केक की आइसिंग बहुत ही अच्छी तरीके से हो पाती है। इसे मैं अब 15 मिनट के लिए फ्रिज में रख रही हूँ। क्रम कोट हो चुका है। तब तक मैं दूसरा केक तैयार कर ले रही हूँ सेम उसी प्रोसेस से। फर्स्ट लेयर मैंने रख लिया है और इस पर पाइनएप्पल जूस और क्रश लगाने के बाद मैंने क्रीम लगा दिया। के ऊपर पाइनएप्पल रखने के बाद मैंने हल्का क्रीम फिर से लगा दिया है। इसका भी फोर्थ लेयर मैं इसी तरीके से करके रखूँगी और उसके बाद इसे भी पंद्रह मिनट के लिए क्रम कोट करने के बाद मैं फ्रिज में रख दूँगी। आप देख सकते हैं केक की हाइट कितनी अच्छी हुई है। थोड़े से क्रीम में मैं रेडिएंट ब्लू मिक्स कर रही हूँ। इसे अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं इसका कलर काफ़ी खूबसूरत आया है। मिक्सी के जार में मैं पाँच ओरियो बिस्किट को अच्छी तरीके से बारीक कर लूँगी और वाइट क्रीम में इसे मिक्स कर लूँगी। चार से पाँच ही बिस्किट को हमें ग्राइंड करना है। इसे भी मिक्स कर लिया है मैंने और दोनों क्रीम हमारा रेडी है। अब मैं फाइनल आइसिंग कर रही हूँ। मैं ब्लू कलर से पूरे केक को कवर कर लूँगी। इस तरीके के केक को बनाने के लिए पाइपिंग बैग का ही यूज़ करें। इससे केक के चारों तरफ एक बराबर ही क्रीम लगेगा। इसे मैंने अच्छी तरीके से स्मूथ कर लिया है और साइड से में ही मैं इसे अच्छी तरीके से प्लेन कर लूँगी। मैं अब इस टूल की मदद से चारों तरफ से इस तरीके से एक्स्ट्रा क्रीम निकालूँगी और इस गैप में मैं ओरियो बिस्किट मिक्स क्रीम को लगाऊंगी। आप देख सकते हैं ओरियो बिस्किट वाले क्रीम को मैंने पाइपिंग बैग में डाल लिया है और ये लगाना कितना आसान है इसमें। अब मैं इसे स्मूथ कर लूँगी। बहुत ही हल्के हाथों से इसे घुमाते हुए स्मूथ करना है।
आप देख सकते हैं एक केक हमारा तैयार हो चुका है। अब मैं दूसरे केक को भी इसी तरीके से तैयार कर लूँगी। दोस्तों, अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को लाइक और शेयर करें। साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें। आपको इस वीडियो में मैंने बहुत ही आसानी से बेकरी जैसा बर्थडे केक बनाने का तरीका बताया है। आप इसे घर पे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। Step by step मैंने हर चीज़ को बारीकी से बताया है और मैंने हर एक चीज़ को बारीकी से दिखाया भी है। ये मेरा दूसरा केक भी तैयार हो चुका है। अब इसे भी 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए फ्रिज में रख देते हैं। एक कप डार्क कंपाउंड चॉकलेट को मैंने बहुत ही बारीक तोड़ लिया है और इसे half cup Amul fresh cream में मिक्स कर लूँगी। थर्टी सेकेंड थर्टी सेकेंड करके मैंने माइक्रोवेव में इसे इस तरीके से मेल्ट कर लिया है। मैं इसमें स्ट्रॉ डालने वाली हूँ। इसके लिए मैं इसको, इसका साइज़ सेट करके और इसमें फाइव स्ट्रॉ डाल रही हूँ। केक का वज़न ये आसानी से ले लेगा। नेक्स्ट प्रोसेस को आप बहुत ही सावधानी से करें। मैं यहाँ डॉवेल और पैलेट नाइफ़ की हेल्प से इसके ऊपरी लेयर को रख रही हूँ। इस प्रोसेस से रखने में बहुत ही आसानी होती है। मैं दोनों केक के साइज़ को देखकर और डोवेल को ऊपर से काट कर और इस तरीके से अंदर डाल दूँगी। इससे दोनों केक जुड़े रहेंगे और हिलेंगे भी नहीं। अब मैं इसके ऊपर चॉकलेट गनाश को डाल दूँगी और हल्के हाथों से पैलेट नाइफ को घुमाते हुए इसके चारों तरफ इस तरीके से फैला दूँगी। इस तरीके से ड्रिपिंग भी कर लूँगी। नीचे की लेयर पे भी मैं इसी तरीके से चॉकलेट गनाश को फैला दूँगी और ड्रिपिंग दे दूँगी। अब मैं इसका बॉर्डर बना रही हूँ। एम वन नोजल से मैं इसके ऊपर डेकोरेशन कर लूँगी। ऊपर डेकोरेशन के लिए मैंने वाइट और ब्लू दोनों शेड दिया है, आप देख सकते हैं। इसके ऊपर मैं चोको चिप्स डाल रही हूँ और साथ ही सारे गैप्स को मैं ओरियो बिस्किट के साथ कवर कर रही हूँ। सारे बिस्किट्स को लगाने के बाद मैं इस पे अब नाम लिखकर इस तरीके से रख दूँगी। ये नेम मैंने होममेड फॉन्डेंट से ही लिखा है। केक बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं कि ये होममेड केक कितना खूबसूरत तैयार हुआ है। आप भी इसे घर में बना सकते हैं। आप भी बनाइए और मुझे कमेंट कीजिए।